Okay, so good morning all of you. <clears throat> जैसे <clears throat> CM1 Actuarial Mathematics, सबसे पहले हम लोग को ये समझना पड़ेगा कि इसमें क्या-क्या है, ठीक है। तो प्रीवियसली एक पेपर था CT1, ठीक है, एक पेपर था CT5। तो CT1 use to deal with certain cash flows, okay, and CT5 used to deal with contingencies. तो जो सर्टेन कैश फ्लोज वाला जो पार्ट था वो बेसिकली बैंकिंग के पर्सपेक्टिव से था, और तुम्हारा जो कंटिजेंसीज वाला जो पार्ट था वो तुम्हारा लाइफ इंश्योरेंस के पर्सपेक्टिव से था। तो पहले का CT1 मिला, CT5 मिला, मतलब दो पेपर्स मिले। अप्रोक्सीमेटली इसमें 27 या फिर 28 चैप्टर्स हैं। तो वैसे उस तरीके से लेंथ मत देखो, कवर करने में हम लोग को रफली 200 घंटा ही लगेगा, ठीक है। तो दिन का एवरेज में अगर 5 घंटा करके हम लोग देंगे तो मोटा मोटी 2 महीने का सिलेबस है, जुलाई मिड मैक्सिमम एकदम, ठीक है। एक बार पूरा चीज को करने में जुलाई मिड, फिर एक महीना रिवीजन अगस्त थर्ड वीक तक, और फिर एक फाइनल रिवीजन सितंबर मिड में हम लोग का एग्जाम होगा, ठीक है। अब जैसे इसमें एक और चीज जुड़ गया जो कि है Excel, जिससे हम लोग फर्स्ट टाइम अपना करियर में इंट्रोड्यूस होंगे, वो है CM1 में Excel. अब अगर मान लो CM1 का तुम्हारा Excel एकदम सॉलिड हो जाता है तो उसका बेनिफिट्स क्या क्या है। एक, तुमको जब तुम कॉर्पोरेट में काम करने जाएगा तुमको Excel सबसे अच्छा से आना चाहिए, एक तुम्हारा वो वाला इश्यू सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में अगर मान लो तुम लोग CM2 देगा तो CM2 में भी Excel है। तो जैसे अगर आप देखेंगे IFoA में नियम क्या है, 70% वेटेज दिया है पेपर ए को 100 मार्क्स एंड 30% वेटेज दिया है पेपर बी को जो कि 100 मार्क्स का होता है, और एक आपका कंसोलिडेटेड स्कोर निकलता है। कंसोलिडेटेड स्कोर जो निकलता है वो किस बेसिस में निकलेगा, जैसे मान लो इसमें तुम्हारा आया 80, इसमें तुम्हारा आया 70, तो 80 इंटू 0.7 एंड 70 इंटू 0.3, तो इस तरीके से तुम्हारा एक कंसोलिडेटेड स्कोर निकलेगा। अगर वो पासिंग मार्क के ऊपर है तो तुम पास, वरना तुम फेल। IAI में क्या नियम है, 50% आपको दोनों में लाना पड़ेगा, मतलब 50 is the pass mark, और आपको कंपलसरीली, और आपको कंपलसरीली दोनों में पास होना पड़ेगा। पेपर ए में भी पास होना पड़ेगा एंड पेपर बी में भी पास होना पड़ेगा।
आईएआई में ये नियम है। अब जैसे बहुत लोग को लगता है सेवेंटी परसेंट और थर्टी परसेंट का वेटेज है तो हम लोग सेवेंटी परसेंट टाइम पेपर ए में स्पेंड करेंगे, बट ऐसा होता नहीं है, क्योंकि पेपर ए में होल्ड आने में हम लोग को ज्यादा टाइम लगता नहीं है। होल्ड आने में टाइम लगेगा पेपर बी में। क्यों? क्योंकि रिसोर्सेस कंपैरेटिवली कम है। अगर आप देखोगे 2019 से पेपर बी इंट्रोड्यूस हुआ है, तो 19, 20, 21 और 22 का मतलब मोटा मोटी अपने पास 6-7 पेपर ही आएगा। और जो हम लोग का जो इन हाउस रिसोर्सेज है वो है, जो इंस्टीट्यूट के रिसोर्सेज है वो है। बट अगर आप पेपर ए देखेंगे तो आपको लास्ट 15-20 साल का पूरा पेपर मिल जाएगा। तो प्रैक्टिस करने के लिए रिसोर्सेज बहुत है, कॉन्फिडेंस वहां से जनरेट होता है। तो डे वन से ही इक्वल टाइम हम लोग को स्पेंड करना है, पेपर ए में भी और पेपर बी में भी। पेपर ए में जैसे भी हम लोग का दो टाइम में क्लास चल रहा है, पेपर बी का एक ही टाइम पे क्लास चलेगा जो तुम लोग सबको करना है, जिसमें हमने इक्वेशंस ऑफ वैल्यू तक के Classes करवा दिए हैं। तो आप लोग को पेपर बी का पहले बेसिक्स देखना है जब तक मैं वहां तक पहुंचूंगा, एंड उसके बाद में आपको पेपर बी का इक्वेशंस ऑफ वैल्यू तक देख लेना है। उसमें कोई भी प्रॉब्लम होगा तो मैम आप लोग को करा देगी। एंड देन पेपर ए और पेपर बी साइमल्टेनियसली चलाना है। जब तक एग्जाम ऑनलाइन होगा तब तक एक और हम लोग के, हम लोग को एक और जो चीज करना है वो है हम लोग का टाइपिंग। सिंस यहां पर बहुत लोग ऐसे हैं जो लोग फर्स्ट टाइम एग्जाम दे रहे हैं, तो टाइपिंग को लेकर के बिल्कुल भी कमजोरी नहीं रहना चाहिए। We already have our recorded lectures for typing, live भी होगा, but the point is day one से ये चीज दिमाग में डालो कि तुम लोग को कॉपी में नहीं करना है, तुम लोग को एमएस वर्ड पे वो चीज को टाइप करना है, जो कि बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है। आज जैसे उन्होंने इतने सिंप्लीफाइड नोटेशंस दे दी ताकि आप टाइप कर पाओगे, ठीक है। तो वो एक टाइपिंग स्पीड को भी हम लोग को ध्यान में रखना है। It should not be the case कि भाई आप अगस्त से टाइपिंग स्टार्ट कर रहे हो, you are very much comfortable with pen and paper, right. तो तुम लोग को टाइपिंग को अभी जैसे मान लो तुम लोग का टाइपिंग जीरो परसेंट है, धीरे धीरे करके दो महीने में ट्राई करना है कि हम लोग का टाइपिंग हंड्रेड परसेंट हो जाए। मतलब जुलाई से हम लोग जो भी कुछ करेंगे वो हंड्रेड परसेंट टाइपिंग में ही होगा। अभी शुरू वाला एक वीक में एक दो क्वेश्चन प्रैक्टिस किया, फिर टेन परसेंट ट्वेंटी परसेंट तुम्हारा पेपर है तुम टाइपिंग में ही किया। इस तरीके से तुमको जीरो परसेंट टू हंड्रेड परसेंट जाना है आने वाले दस हफ्ता में। धीरे धीरे करके कॉपी को पूरा छोड़ देना है, क्योंकि एग्जाम में इतना टाइम नहीं रहेगा कि पहले तुम कॉपी में करेगा फिर तुम उसके बाद में उसको वर्ड पर कॉपी करेगा। उस तरीके से वर्कआउट नहीं करता, तुमको अपना दिमाग एमएस वर्ड में चलाना पड़ेगा, जो कि डिफिकल्ट टास्क है। अब CM1 को पास कैसे किया जाए, ये वाला जो पार्ट है ये रफली तुम्हारा 40 से 45, 45% का आता है मान लो। अब ये वाला पार्ट में कुछ कुछ टॉपिक्स है जो थोड़े से डिफिकल्ट है कंटिजेंसीज वाला पार्ट में, बट वी हैव टाइम, हम लोग उसको बहुत प्रॉपरली कर सकते हैं। मेरे से आगे बढ़ना मत, मेरे पीछे रहना मत, हम जैसे जैसे बोलेंगे उस तरीके से तुम लोग को करते जाना है। क्या क्या चीज करना है पहले वो भी देखो, मैं तुम लोग को बुक सेट एक्सप्लेन करता हूं कि हम लोग क्या क्या बुक सेट दिए हैं।
एक तुम लोग को मिला होगा पूरा इंस्टीट्यूट का मटेरियल। तो इंस्टीट्यूट का मटेरियल का जो कंटेंट है वो तुम लोग को रीड करने का दरकार नहीं है, क्योंकि मैं पूरा पढ़ के तुम लोग को पढ़ा रहा हूं, ठीक है। हाँ, इंस्टीट्यूट का जो क्वेश्चंस था उसके लिए भी हमने अब की बार सोल्यूशन क्या निकाला है, हम लोग अब की बार आप लोगों को असाइनमेंट्स देंगे, ठीक है। तो उन असाइनमेंट्स में क्या रहेगा, इंस्टीट्यूट के मैट का सिलेक्टेड क्वेश्चंस रहेगा, जो कि तुम लोग को करना ही करना है, और उसको रेगुलर Classes में हम लोग लाएंगे। जब हम लोग कंटेंट करेंगे तुम लोग उन असाइनमेंट से ही करेंगे। जब वो टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा then we'll move on to the booklet, basically it is the compiler, जिसमें पास्ट एग्जाम के क्वेश्चंस दिए हुए हैं। तो इंस्टीट्यूट का मटेरियल एक तरीके से दिया गया, बट उसका ज्यादा काम नहीं आएगा, ठीक है। एक बार तुम्हारा मान लो चैप्टर खत्म होता है, उसके बाद हम लोग को उसका करना है कंपाइलर करना है। कंपाइलर में चैप्टर्स क्लब्ड हैं, आप लोग को एकदम स्टार्टिंग में इंडेक्स में मिल जाएंगे। कंपाइलर के अलावा हम लोग को और क्या करना है, मैट के एकदम पीछे में देखेंगे एक एक्स असाइनमेंट बोल के चीज होता है। ये सब मैं अभी क्यों बता रहा हूं, बिकॉज एग्जाम के पंद्रह दिन पहले फोन आता है अभी क्या करें, तो बच्चा को पता ही नहीं होता कि मैट के पीछे में एक्स असाइनमेंट बोल के कोई चीज है, पेपर बी का मैट के पीछे में वाई असाइनमेंट बोल के कोई चीज है, ठीक है। पेपर ए खत्म किया एक चैप्टर, तुरंत तुरंत उसका पेपर बी भी कर लेगा। लैग मत रखना, विजन के पहले रिवीजन होना बहुत जरूरी है। विजन मतलब तुम मान लो धीरे धीरे आगे बढ़ते गया, चार पांच चैप्टर तुम कर लिया, लेकिन तुम अगर पीछे पीछे का भूलते जा रहे हो तो कोई फायदा नहीं है। तुमको हर एक चीज को अपना प्रैक्टिस में रखना पड़ेगा। ये तुम लोग का फर्स्ट एग्जाम है, ताकि तुम लोग के संग धोखा ना हो जाए बोल के तुम लोग को अभी सब चीज समझा दे रहे हैं, ठीक है। अगर मान लो दो सौ घंटा हम लोग को पढ़ना है, अगर मान लो दो सौ घंटा हम लोग को पढ़ना है, तो यहां पर ये चीज वर्कआउट नहीं करता। लास्ट का बीस दिन तुम दस घंटा करके पढ़ लेगा, बिल्कुल भी वर्कआउट नहीं करेगा। तुमको डेली चार घंटा करके पढ़ना पड़ेगा, डेली चार घंटा करके तुमको पढ़ना पड़ेगा। It is like the maths which you did in eleven and twelve. It is not history geography, तुमको कुछ मगअप नहीं करना है। तुम उस चीज को प्रैक्टिस नहीं कर पाएगा तो तुम उसको एग्जाम में कम टाइम में नहीं कर पाएगा। आज जैसे मान लो तीन घंटा पंद्रह मिनट का एग्जाम, ठीक है, पेपर ए का, उसमें तुम एक पंद्रह नंबर का क्वेश्चन में अगर एक घंटा लगा के तुम उसको बना भी लिया ना, तो भी तुम हार गया, क्योंकि तुम्हारा पेपर खत्म नहीं होगा। कोई चॉइस नहीं होता पेपर में, पूरा पेपर कंपलसरी होता है, तुम कोई टॉपिक को छोड़ भी नहीं सकता है। तो टाइम देख देख के करना है, टाइम देख देख के तभी हो पाएगा जब तुम लोग मेरे साथ साथ चलोगे। सारा लाइव क्लास अटेंड करना है, और जो लोग कलकत्ता में रहते हैं वो लोग को सारा फिजिकल क्लास अटेंड करना है। इतना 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 इजी नहीं है जो तुम लोग जो सोच रहे हो कि भाई आराम आराम से हो जाएगा एकदम, it's it's not that easy. Think, पहले सोचो कि मेरे को कहां पर पहुंचना है आने वाला चार साल में। पहले होता था ये सब कि लोग बनते थे तीस साल का उम्र में, अट्ठाईस साल का उम्र में, पैंतीस साल का उम्र में। अब ये सब ट्रेंड चला गया है। It is a new age. twenty three, twenty four should be the qualifying age. twenty three maximum twenty four, I am telling you, not even twenty five. It is a new qualifying age. पांच साल में पूरा कोर्स खत्म हो जाएगा।
कॉलेज खत्म होने के पहले पूरा ट्राई करना है कि हम लोग को छह पेपर कर लेना है। तो ये सब क्या तभी हो पाएगा जब आप लोग एक चीज का ध्यान रखेंगे कि ये वाला आपके शेड्यूल में बैठ रहा है। तो जो स्ट्रगल मैंने फेस किया कि मेरे को पता नहीं था क्या पढ़ना है, कहां से पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, आप लोगों को कुछ नहीं करना है, बस खाली आप लोगों को पढ़ना है। तो ये शुरू दिन से अपने दिमाग में डाली कि aim is not to clear CM1, aim is not to clear CM2 और maybe a smaller paper, aim is to become a fellow associate. तो वो विजन रख के चलोगे तब तुम लोगों को समझ में आएगा कि नहीं भाई, अगर मेरा CM1 clear हो भी गया तो ऐसा कोई बड़ा चीज नहीं है, मेरे को यही रूटीन को आने वाले चार साल, पांच साल, छह साल अभी फॉलो करना है। ग्रुप में एक्टिव रहना, कोई भी टाइप का अपडेट को ना मिस करना, मॉक टेस्ट पोर्टल में लॉग इन कर लेना और चैप्टर वाइज मॉक टेस्ट देना। चैप्टर खत्म हुआ उसका मॉक टेस्ट दे देगा, चैप्टर खत्म हुआ उसका मॉक टेस्ट दे देगा। बहुत सारा मॉक टेस्ट तुम लोग को हम लोग का पोर्टल में मिलेगा। फिफ्टी प्लस तो मैंने बोला है, कितना डालूंगा मेरे को भी आइडिया नहीं है। तो उसमें क्या एक एक चैप्टर का दो दो तीन तीन चैप्टर क्लब करके बहुत सारा मॉक टेस्ट डालेंगे, तो वो सबको पूरा प्रॉपरली सॉल्व करना। अब जब मान लो तुम लोग कर रहे कोई चीज को, कहां कहां पर तुम लोग अटकेगा, सिली मिस्टेक। तो सिली मिस्टेक क्या होता है, जब हम लोग मान लो कॉपी खोला, कॉपी खोल के बोला हाँ ठीक है ये भी ठीक है, ओके नेक्स्ट, हाँ ठीक है, तो हाँ ठीक है ठीक है करने से एग्जाम में भी देखा देखा हो जाता है। अगर तुम लोग उस सम को पूरा एंड तक बनाएगा नहीं, आंसर नहीं लिखेगा, तो तुम लोग को वो हाथ बैठेगा नहीं। एक सम को जब तुम लोग पूरा बनाएगा तब तुम लोग को समझ में आएगा कि तुम लोग का चार से पांच जगह उसमें गलती हो सकता है, चार से पांच जगह तुम लोग उसमें गलती कर सकता है। तो चार से पांच जगह जो गलती करेगा वो तुमको तभी समझ में आएगा जब तुम वो सम पूरा बनाएगा। अगर मान लो तुम एक बार बना के खाली सम को देख ले रहे, it is not worth it. जितना भी सम बनाएगा पूरा एंड तक बनाएगा, और एंड तक बनाने के लिए टाइम चाहिए जो कि तुम लोगों के पास है नहीं। तो एंड तक बनाएगा तो ही तुम्हारा सब्जेक्ट में कमांड आएगा। And the most important paper for all your job interviews is CM1। अगर CM1 में तुम लोग 90 प्लस स्कोर कर लेता है, you are almost certain that you will get a job. You can not give me a CV with around 6 to 7 papers cleared and he has scored really high in CM1 90 plus. It's not possible. Because जितना भी कंटेंट आपको काम में आता है वो CM1 का ज्यादा करके काम में आता है। बेस पेपर है, नॉलेज अच्छा बैठेगा तो क्या आगे जाके दिक्कत नहीं होगा। CP1 जैसा एग्जाम बहुत सारा चीज इससे आता है। तो शुरू दिन से जो CM1, CM2, CS1, CS2 जो बच्चा अच्छे से पढ़ लेता है उसको आगे के पेपर्स में उतना प्रॉब्लम नहीं होता है। तो ये सब चीज दिमाग में बैठा के एकदम पूरा करके चलना है, ठीक है। <coughs> नेक्स्ट, तो आज हम लोग स्टार्ट करेंगे टाइम वैल्यू ऑफ मनी से।
टाइम वैल्यू ऑफ मनी से। Okay, time value of money. तो सबसे पहले जैसे हम लोग इंटरेस्ट देते हैं ना, इंटरेस्ट, आज जैसे मान लो एक कंपनी है आईटीसी, मैंने आईटीसी कंपनी को लोन दिया है, यह है टाइम जीरो, यह है टाइम टेन, दस साल का मैंने आईटीसी कंपनी को लोन दिया है, ठीक है। आईटीसी कंपनी क्या बोलता है, आईटीसी कंपनी क्या बोलता है, बोलता है सर आज आप मेरे को नाइन्टी थाउजेंड दे दो, मैं आपको दस साल के बाद में दो लाख रुपए दे दूंगा, मैं आपको दस साल के बाद में दो लाख रुपए दे दूंगा। तो basically ITC company is paying me something extra, the ITC company is paying me one lakh ten thousand rupees extra. मान लेते हैं कि रेगुलर इंटरेस्ट पेमेंट नहीं हो रहा है, मान लेते हैं रेगुलर इंटरेस्ट पेमेंट नहीं हो रहा है, तो ये जो एक्स्ट्रा जो दे रहा है इसको बोलते हैं इंटरेस्ट। अब क्वेश्चन ये उठता है कि ये क्यों दे रहा है, क्वेश्चन ये उठता है कि ये क्यों दे रहा है, मेरा पैसा मेरे पास सेफ है, हम वही पैसा आईटीसी कंपनी को दिए, तो पहला पॉइंट क्या बनेगा हम लोग का, पहला पॉइंट हम लोग का क्या बनेगा, रिस्क फैक्टर का पॉइंट बनेगा, ठीक है। पैसा जो मेरा पैसा था, मेरा नाइन्टी थाउजेंड रुपीज हम आईटीसी कंपनी को दिए, मेरा नब्बे हजार रुपया हम आईटीसी कंपनी को दिए, ठीक है। तो क्यों दिए? क्योंकि कुछ रिटर्न मेरे को कमाना था। तो अपना पैसा जब हम किसी सामने वाले को देंगे तो एक रिस्क फैक्टर आएगा। तो पहला पॉइंट मेरा क्या बनेगा, इंटरेस्ट क्यों पे होता है, क्योंकि रिस्क फैक्टर है। दूसरा, ये पैसा को अगर हम कहीं लगाते हैं, एफडी वगैरह में लगाते हैं, फिर स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं, तो वहां से मेरे को रिटर्न आता, तो मेरा पैसा भाई हम तुमको क्यों दें। तो एक अपॉर्चुनिटी कॉस्ट होता है। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का मतलब क्या होता है, नेक्स्ट Best ऑल्टरनेटिव। इसको समझाते हैं। मान लो तुमको दो कंपनी से ऑफर आया, एक कंपनी से दस लाख का, एक कंपनी से आठ लाख का, तो तुम्हारा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या हो गया, आठ लाख रुपया हो गया। बोलने का मतलब क्या है कि तुम्हारा जो नेक्स्ट Best ऑल्टरनेटिव है, ठीक है, तो वो चीज देखा जाता है। तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट पैसा का हमेशा रहेगा। आज जैसे मान लो पापा तुमको पैसा दे रहे हैं, तुम्हारा पढ़ाई को फंड कर रहे हैं, तो वो पैसा फ्री का नहीं है, बात को समझो। वो पैसा अगर मान लो तुम्हारा एडुकेशन में नहीं लगता तो कहीं और लगता। तो बोलने का मतलब यह है कि खुद का पैसा से जब तुम बिजनेस करता है तो फाइनेंस में हम लोग उसका भी रिटर्न लेते हैं। इसको बोलते हैं इंटरनल, जो मैंने फंडिंग की है, जो मेरा खुद का पैसा था उसका भी एक कॉस्ट है। अगर वो पैसा को हम बिजनेस में नहीं लगाते, वो पैसा को हम कहीं इन्वेस्ट कर देते, ब्याज में लगा देते, तो मेरे को रिटर्न कमा के देता ना, तो उसको बोलते हैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। आज एक बात सोचो, हम इतना मेहनत करके इतना बड़ा सेंटर बनाए हैं, पढ़ा रहे हैं, मेरे को अगर पंद्रह परसेंट का रिटर्न नहीं आ रहा है मेरा पैसा में, तो फिर क्या फायदा है? अगर हम कुछ ना करें तो भी मेरे को बारह परसेंट का ब्याज मिल जाएगा, तो हम इतना हेडेक क्यों लें? बात वहां पर उस चीज का होता है। तो बारह परसेंट मेरा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट हो गया। अब बिजनेस वगैरह सब कुछ करने के बाद में भी अगर मेरे को दस परसेंट का रिटर्न आ रहा है तो हम ऑब्वियस बात है बिजनेस क्यों करेंगे, ठीक है।
तो एक अपॉर्चुनिटी कॉस्ट हो गया। दूसरा, आज एक बात समझना, तुम लोग कोई भी चीज खरीदने जाता है, कोई भी चीज, सब चीज का दाम धीरे धीरे करके बढ़ रहा है क्योंकि इन्फ्लेशन हो रहा है, इकोनॉमिक फैक्टर्स है, ऑयल प्राइसेस बढ़ रहे हैं, जीडीपी, सब कुछ बहुत सारे रीजंस है, ठीक है। तो आज जैसे मान लो तुम्हारे पास में अगर मान लो आज हजार रुपया है, ठीक है, तुम लोग को अपना स्कूल डेज याद आ रहा होगा, पुचका सब लोग खाता है, तो स्कूल डेज में जब पुचका खाता था तो कितना खाता था? दस का आठ, हम लोग यहाँ पे तो दो का तीन मिलता था, दो रुपए में तीन पीस, आज के दाम दस का तीन मिलता है। तो क्यों? बेसिकली अब तुम ये समझ के देखो कि तुम्हारे पास अगर हजार रुपया आज है, ठीक है, और तुम्हारे पास अगर हजार रुपया आज है, लेट मत होना किसी क्लास में, हम्म, पीछे बैठो, तुम्हारे पास अगर हजार रुपया आज है और तुम्हारे पास अगर हजार रुपया दस साल बाद होगा तो किसका वैल्यू ज्यादा होगा? ये वाला पैसा का वैल्यू ज्यादा होगा। क्यों ज्यादा होगा सोच के देखो, दस साल बाद जो हजार होगा उससे जो सामान खरीद पाएंगे और आज जो हजार है उससे जो सामान खरीद पाएंगे, दोनों में बहुत फर्क होगा। ऑब्वियस बात है, दस साल बाद का जो हजार रुपया होगा उससे कम सामान खरीद पाएंगे। इसका मतलब क्या होता है? परचेजिंग पावर ऑफ मनी, कुछ लिखो मत, goes down. Purchasing power of money से मतलब क्या है? हम कितना सामान खरीद पा रहे हैं। आज तुम लोग आटा दाल चावल का दाम देख लो, बढ़ रहा है, चीनी का दाम बढ़ रहा है, तेल का दाम बढ़ रहा है। तो यही सब सोचो ना, एक जो घर गृहस्थी जो होता है, एक जो हाउस होल्ड होता है, उसमें अगर मान लो पहले एवरेज में लाख रुपए लगता था तो आज के दिन पे दो लाख रुपए लगता है। अगर हम लोग दस साल पहले से कंपेयर करेंगे, हर चीज का दाम देख लो, स्टाफ सैलरी देख लो, हर चीज, चीज का दाम बढ़ रहा है। तो बोलने का मतलब यह है कि जब चीजों के दाम महंगे हो जाते हैं, ठीक है, तो सेम पैसा, आज जैसे मान लो सेम पैसा, ये टाइम जीरो हो गया, ये टाइम टेन हो गया, तो चीजों के दाम तो महंगे हो गए, बट दस साल के बाद में अगर मेरे पास पैसा उतना ही रहे तो मुझसे सेम सामान खरीद पाएंगे, ज्यादा ना कम, ऑब्वियस बात है कम। तो ये जो मेरा मनी वैल्यू में जो लॉस हो रहा है उसको कंपेंसेट करने के लिए मेरे को कुछ एक्स्ट्रा चाहिए। ये जो हम जो एक्स्ट्रा जो मेरे को मिला है आईटीसी कंपनी से, क्यों मिला है? पहला बात तो ये कि मेरा पैसा यूज किया है, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। दूसरा बात क्या है? रिस्क फैक्टर है। तीसरा बात क्या है, अगर दस साल के बाद में मेरे को नब्बे हजार ही देगा तो दस साल के बाद में जब मेरे को नब्बे हजार रुपए देगा उसका वैल्यू क्या होगा? ऑब्वियस बात है ना, उससे कम होगा। आज नब्बे हजार वैल्यू से मतलब क्या होता है? Purchasing power. आज जो नब्बे हजार रुपए से हम जो सामान खरीद पाएंगे, क्या दस साल बाद भी नब्बे हजार रुपए से उतना ही सामान खरीद पाएंगे? The answer is no, the answer is no. इस, इस समय मान लो, इस समय मान लो तुम्हारा इस समय मान लो तुम्हारा दाल दाल का दाम चल रहा है सौ रुपए किलो, पेट्रोल का दाम ले लो, आज से ठीक दस वाले पेट्रोल का दाम कितना होगा, पचास रुपया, अभी कितना है, एक सौ पंद्रह। तो अगर मान लो यहां पर भी नब्बे हजार है और यहां पर भी नब्बे हजार है, तो क्या तुम सेम पेट्रोल खरीद पाएगा? आंसर is no. तुमको तो एक्स्ट्रा चाहिए होगा ना, extra to compensate for the loss in value of money, and that is interest. आज सबको तो मिलता है, कैपिटल जो देता है उसको क्या मिलता है, इंटरेस्ट मिलता है। जो लैंड देता है उसको रेंट, लेबर को वेजेस, एंटरप्रेन्योर को प्रॉफिट। तो कैपिटल वाले को हम लोग क्यों छोड़ दें? जो पैसा दे रहा है मतलब उसको ब्याज मिलना चाहिए ना। उस ब्याज का बहुत सारा कारण है। एक तो तुम मेरा पैसा यूज कर रहे हैं, वो पैसा किसी और को दे देते, अपना कंजम्पशन में यूज करते। कंजम्पशन मतलब क्या होता है, हमेशा खाली खर्चना नहीं होता है, इन्वेस्ट कर देते, सेव करते। रिस्क फैक्टर है, तुम मेरा पैसा लेके भाग गया तो। अब पैसा लेके भाग गया से एक टर्म याद आ रहा है, क्रेडिट रिस्क। क्रेडिट रिस्क मतलब क्या, तो बैंक में जाएगा तुम बोलेगा हमको एक करोड़ का लोन चाहिए, तो ऐसे थोड़ी दे देगा तुम लोग को, पूरा सब चीज तुम लोग से पूछेगा, बोलेगा क्यों चाहिए सर लोन, आपके पास में क्या है गिरवी रखने के लिए। आज यूएस में जो इतना बड़ा क्राइसिस हुआ था वो क्यों हुआ था? क्योंकि उस समय ऐसे लोगों को लोन मिल रहा था जो लोग को औकात नहीं था लोन लेने का, जो लोग को औकात नहीं था ईएमआई चुकाने का। आज मैंने सेंटर लोन पे लिया है, मेरा ईएमआई आता है एक लाख रुपए महीने का, तो अगर मैं पांच लाख नहीं कमाऊंगा तो मैं लाख रुपए ईएमआई कैसे दूंगा? आज अगर मेरा कमाई पचास हजार का तो मैं लाख रुपए महीने का ईएमआई कैसे दूंगा? बट फिर भी जो बैंक मैनेजर्स होते हैं वो अपने कमीशन के लिए लोन पास कर देते हैं। बैंक जाए भाड़ में, अपना कमीशन पहले रखो। एक करोड़ का लोन पास कराएगा तो उसका मिनिमम दो परसेंट कमीशन, मतलब दो लाख रुपए उसका हो गया। तो वो अपना दो लाख देखता है, वो अपना दो लाख देखता है। इसी को तो प्रिंसिपल और एजेंट का प्रॉब्लम बोलते हैं, तुम लोग पढ़ेगा सीबी वन में। बेसिकली जो ओनर है उसका गोल अलग है, समझा बात को? आज तुम लोग कितना सारा मिस सेलिंग होता है इंश्योरेंस प्रोडक्ट में, Financial प्रोडक्ट में। मिस सेलिंग क्यों होता है? क्योंकि वो लोग खाली अपना कमीशन देखते हैं। And we are also commission insurance agents. आज अगर हम लोग एक पॉलिसी बेचते हैं, अगर मान लो लाख रुपए मेरे को प्रीमियम आता है, प्रीमियम समझते हैं तो क्या होता है, जो इंश्योरेंस पॉलिसी होता है बेसिकली उसमें रेगुलरली इंश्योरेंस कंपनी को देना पड़ता है, ताकि जो कंटिंजेंट इवेंट है जब वो अराइज होगा तो इंश्योरेंस कंपनी मेरे को क्लेम देगा। अभी जैसे मेरे अंकल भर्ती थे बीएम बिरला में, तो हमने मेडिकल इंश्योरेंस दिया था ना, उनका था, इनका हेल्थ पॉलिसी था, हमने प्रीमियम पे किया पिछले पच्चीस साल से, तब जाके अभी वो पॉलिसी काम में आया है। हम लोग को एक रुपया भी नहीं देना पड़ा, सिर्फ बारह हजार रुपया देना पड़ा पांच लाख का बिल में। तो बोलने का मतलब ये है कि मिस सेलिंग होता है, इतना सारा जो मिस सेलिंग होता है वो लोग प्रोडक्ट्स को गलत गलत बात बोल के बेच देते हैं। तो <coughs> वी नीड समथिंग एक्स्ट्रा, तो वो एक्स्ट्रा को बोलते हैं इंटरेस्ट। ठीक है, तो लिखना why do we pay interest, why do we pay interest, फटाफट लिखो। पहला पॉइंट है रिस्क फैक्टर, पहला पॉइंट है रिस्क फैक्टर। दूसरा है opportunity cost, opportunity cost, risk factor, opportunity cost. तीसरा है, तीसरा है value of money decreases over time, value of money decreases over time.
Risk factor, opportunity cost, value of money decreases over time. So now value of money decreases over time. फिर से बोलते हैं, दस साल पहले तेल का दाम पचास, आज एक सौ पंद्रह। अगर मान लो एक लाख रुपए ही होगा तो क्या तुम सेम तेल खरीद पाएगा? ज्यादा ना कम? कम। तो ऑब्वियस बात है तुमको कुछ, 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 आ, कुछ एक्स्ट्रा चाहिए होगा, और वो एक्स्ट्रा को ही हम लोग क्या बोलते हैं? इंटरेस्ट, ब्याज। ठीक है, तो value of money decreases over time. So basically since value of money decreases over time, we need something extra in order to compensate for the loss in value of money. Okay, अब लोग क्यों बोलते हैं एफडी मत लो? बात को समझो, खाली पढ़ना नहीं है, चीजों को समझना भी है, उसको अप्लाई भी करना है। आज माँ बाप इतना रुपए दे रहे हैं तुम लोग को पैसा, तो तुम लोग आज मान लो पापा तुमसे पूछते हैं मेरा एक करोड़ रुपए है कहाँ लगाना है, तो तुम अगर बैंक एफडी बोलते तुम्हारा धिक्कार है तुम पे। तुम अगर बोल दिए बैंक एफडी में लगा दीजिए तो तुम फिर क्या समझा value of money decrease over time. अब बात यह है कि एफडी में तुमको मान लो छह परसेंट का रिटर्न मिलेगा, ठीक है, इन्फ्लेशन हो रहा है मान लो छह परसेंट का, तो एक तरीके से पैसा जीरो है। घर में कैश पड़ा हुआ है बीस लाख रुपया, हमको पता है किसके घर में पड़ा हुआ है, कोई, कोई फायदा ही नहीं है, टैक्स तो बच रहा है। हम लोग पुराना जमाने का लोग क्या सोचते हैं कि मेरा थर्टी परसेंट टैक्स बचेगा, लेकिन थर्टी परसेंट टैक्स जो बचा है सालों साल रुपया तो गद्दा के अंदर ही रह गया ना। आज अगर तुम उसको मार्केट में भी इन्वेस्ट करता तो आफ्टर टैक्स भी तुम प्रॉफिट में रहता। ये बड़ा कंपनी का सोच है, नया, नया जमाने का सोच ये है, ठीक है। <coughs> Okay, so next please put the heading simple interest. Simple interest का एक और नाम है, comfortable everyone, Prashant is it okay? Hmm, simple interest का दूसरा नाम है commercial rate of interest. Commercial rate of interest, commercial rate of interest, commercial rate of interest, ठीक है। What is simple interest, पहले ये समझना पड़ेगा हम लोग को। सिंपल इंटरेस्ट होता क्या, पहले हम लोग को ये समझना पड़ेगा। सिंपल इंटरेस्ट जैसे मान लो हम सौ रुपया लगाया चार परसेंट में, तो पहला साल में क्या होगा सौ और चार, दूसरा साल में क्या होगा सौ और चार। Interest is basically provided only on the principal part but not on the interest part. अगर इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट मिलेगा, ब्याज पे ब्याज मिलेगा, तब फिर वो क्या हो जाएगा, कंपाउंड इंटरेस्ट। आज हम लोग पढ़े लिखे हैं तो हम लोग अगर बैंक में जाएँगे, बैंक को पर्सनल लोन बैंक जो देता है, अब जैसे मेरा होम लोन फाइनेंस हुआ आठ परसेंट में, आ, मेरा और एक लोन है जो सात परसेंट पे है, बिकॉज मेरे को पता है यही रेट चल रहा है। अब तुम्हारे जो नीचे वाले लोग हैं, जैसे फॉर एग्जांपल तुम्हारे घर में जो स्टाफ लोग काम करते हैं, अगर वो लोग को पैसा का दरकार पड़ता है, जैसे मान लो बीस हजार रुपए का दरकार पड़ता है वो लोग को, तो वो लोग पैसा कहाँ से लाएंगे? जिसका सैलरी महीने का आठ हजार है, दस हजार है, तो वो लोग क्या करते हैं, जो हवाला चलता है एक तो उसमें क्या होता है बीस हजार रुपया, तो वो लोग को कुछ भी इंटरेस्ट रेट कोट होता है तीन परसेंट पर मंथ। तो थ्री परसेंट पर मंथ मतलब तुम समझ रहे हैं बीस हजार का तीन परसेंट कितना होता है, सिक्स हंड्रेड। तो वो लोग को छह सौ रुपया हर महीना देना पड़ता है। That amount is small for them, but as a percentage wise if you see it is more than forty percent per annum. Just think, because they don't have a bank account, उनका कोई बैंक अकाउंट नहीं है, उनका कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, तो इसीलिए मैंने उनका वैसा होता है, मतलब कि उनको फाइनेंस, मैंने बेसिकली इतना मेहनत करने के बाद में भी Financial बर्डन इतना रहता है उनपे। आज जैसे मान लो तुम जिंदगी भर कमाया बट तुम सेव नहीं किया तो कोई फायदा नहीं है। आज तुम देखिएगा लोग सिक्सटी फाइव में भी काम कर रहे हैं, सेवेंटी में भी काम कर रहे हैं, क्यों? ज्यादा करके बिजनेस हाउसेज में होता है, जब पीक टाइम चलता है तो बहुत रुपए कमाता है, उस समय ये ध्यान में नहीं आता कि कहां पर पैसा इन्वेस्ट करके रखे। जो सैलरीड एम्प्लॉय होता है वो पहले भी खुशी पाता है, बाद में भी खुशी पाता है। क्यों? क्योंकि आज जैसे मान लो उसका लाख रुपए का सैलरी है, तो वो लाख रुपए में दस परसेंट उसका पेंशन में कट जाता है, बाकी वो अपना दस परसेंट जो है वो अपना शेयर मार्केट में म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करके रखता है। तो ये सोच के चलता है मेरा सैलरी एक लाख नहीं है, मेरा सैलरी अस्सी हजार ही है, ठीक है। तो ये चीज होना बहुत जरूरी है, बट इतना जो डिसिप्लिन है वो बिजनेस में नहीं आता, बट सैलरी वाले लोगों में आता है, ठीक है। तो अगर मान लो ब्याज पे ब्याज चढ़ेगा तो उसको क्या बोलेंगे, कंपाउंड इंटरेस्ट, ठीक है। तो ये सिंपल इंटरेस्ट हो गया। अब सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या है देखना, S I is equal to P R T by hundred, principal into rate into time divide by hundred. अब अगर मैं बात करूं अमाउंट का तो वो क्या हो जाएगा, principal plus simple interest. Now what is principal, what is principal, जो पैसा मैं आज बैंक में जमा कर रहा हूं। व्हाट इज अमाउंट, जो पैसा मेरे को फ्यूचर में मिलेगा, ठीक है। तो अब जैसे मैं यहां पर क्या करूंगा, अब जैसे मैं यहां पर क्या करूंगा, I will replace S I by P R T by hundred, ठीक है। तो ये क्या बन जाएगा, principal common one plus R T by hundred, ठीक है। देख लो इसको पहले, कॉपी कर लो इसको फटाफट से, ठीक है।
अब ध्यान देना, अब जैसे अमाउंट को मैं लिखूंगा अक्यूमुलेटेड वैल्यू एवी, फ्यूचर में मिलेगा ना। प्रिंसिपल को मैं लिखूंगा present value 1 plus R is what expressed in percentage, R by 100 को मैं लिखूंगा I which is expressed in decimals, and T को मैं लिखूंगा N which is number of years. तो मेरा फॉर्मूला क्या बन जाएगा, PV 1 plus NI, AV is equal to PV 1 plus NI। ये मेरा क्या है, सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला है, या फिर दूसरा नाम क्या है इसका, कमर्शियल रेट ऑफ इंटरेस्ट। बहुत सिंपल है, एक एग्जांपल ले लेते हैं टोन बैठाने के लिए। कैलकुलेटर कौन सा यूज करेंगे, F X eighty two E S plus, ठीक है, केसीओ कंपनी का आता है ये, और बहुत लोग उसे सेकंड एडिशन फर्स्ट एडिशन कुछ भी चलेगा, ठीक है, दोनों में कोई चेंज नहीं है। तो बेसिकली पुराना स्पाइडरमैन और नया स्पाइडरमैन वैसा है, मतलब उसमें थोड़ा सा उसका ढांचा चेंज कर दिया। तो अब जैसे एक एग्जांपल लो, अगर 1 लाख रुपया है लोन पे लिया है सिंपल इंटरेस्ट, तो 4% मान लो ब्याज का रेट है, तो 4000 करके बैठेगा हर महीने का, हर साल का ब्याज। तो वो जो ब्याज का अमाउंट है वो चेंज होगा ना, चेंज नहीं होगा। अगर मान लो 1 लाख रुपए का लोन है, 1 लाख रुपए का लोन है, 4% ऐसा ही है पर एनम, तो साल का मेरा ब्याज कितना आएगा, 4000। अब ये जो ब्याज का अमाउंट है ये हर साल चेंज नहीं होगा, ये उतना ही रहेगा। क्यों? क्यों? क्योंकि खाली प्रिंसिपल पे ही लगता है, ब्याज पे ब्याज नहीं लगता है। क्लियर? तो खाली मेरा प्रिंसिपल जो है उसी पे मेरा ब्याज लगेगा, दैट इज सिंपल इंटरेस्ट, ठीक है। जनरली एडुकेशन लोन्स जो होता है उसमें ये सब चीज का बहुत यूज होता है, क्योंकि उस समय जब बच्चा पढ़ रहा होता है, जैसे मान लो 50 लाख का लोन लिया, 2 साल का पढ़ाई है, तो 2 साल में अगर कंपाउंड इंटरेस्ट लगाएगा तो बच्चा ऐसे ही मर जाएगा। तो 2 साल तो बेचारा कोई रिपेमेंट कर नहीं पाएगा, और जब तक वो कंपाउंड कंपाउंड कर करके कर करके उसका तो हालत खराब कर देगा एकदम। तो जो टॉप आईआईएम के जो बच्चे होते हैं वो लोग को एसबीआई, गवर्नमेंट बैंक्स माने सिंपल इंटरेस्ट में लोन देता है, और वो बेसिकली, आ, सिंपल इंटरेस्ट रहता है, और आपका बेसिकली 2 साल का आपका वो भी रहता है, मतलब जब, जब आप पढ़ रहे होते हैं तब फिर आपको और भी पैसे वैसे का दरकार पड़ता है। फॉरेन में जो होता है आपका जो, जो होता है ना स्टूडेंट एक्सचेंज वगैरह, वो सब के लिए भी आपको बहुत अच्छा सपोर्ट मिलता है गवर्नमेंट से, but that is only for IITs and IIMs, ठीक है। तो ये मेरा इक्वेशन क्या बैठा, AV is equal to PV 1 plus NI, ठीक है। नेक्स्ट लिखना कंपाउंड इंटरेस्ट। कंपाउंड इंटरेस्ट का अदर नेम लिख लो, effective rate of interest, effective rate of interest, effective rate of interest. नींद आ रहा है भुवन जोशी, नालायक।
इसका क्या होता है, amount is equal to principal one plus R by hundred whole to the power T. T जब पावर में चला जाएगा तो कंपाउंड, टी जब नीचे रहेगा तो सिंपल, क्योंकि सिंपल इंटरेस्ट में इंटरेस्ट का अमाउंट चेंज नहीं होता है। यहां पर क्या होगा, ब्याज पे ब्याज लगेगा। देखो कैसे, अब इसको पहले रिफ्रेमिंग कर लेते हैं। Amount is AV, P is PV, one plus R by hundred का मतलब क्या होता है, I, very good, and T is what, N, तो one plus I whole to the power N into present value is equal to accumulated value. ठीक है, अब इसका एक तो हम लोग स्ट्रक्चरिंग देख लेते हैं। अब जैसे मान लो सौ रुपया लगाया at the rate four percent compound interest, तो सौ और चार हुआ। अब क्या होगा, सौ से फिर से ब्रांचेस निकलेगा, सौ और चार। अब इस चार से भी ब्रांचेस निकलेगा, चार और चार का चार परसेंट। क्यों? क्योंकि ये कंपाउंड इंटरेस्ट है, ब्याज पे ब्याज लगेगा। ठीक है, कॉपी कर लीजिए इसको। और कंपाउंड इंटरेस्ट का अदर नेम क्या है, इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट। ठीक है, देख लो इसको, कॉपी कर लो फटाफट से। कोई अपना कैमरा नहीं ऑफ करेगा। सृष्टि अग्रवाल, आभास कोचर, वंशिका, स्वाति बैद दो क्यों हमको समझ में नहीं आ रहा है। नुपुर जोशी, जेनिश, जेनिश नालायक तुम क्लास में आएगा, देख रहा है सुबह सुबह क्रिकेट खेलने आ जाता है। Next, write the heading zero coupon bond, zero coupon bond. ठीक है, जैसे जीरो कूपन बॉन्ड का मतलब क्या होता है, एक ऐसा बॉन्ड, बॉन्ड मतलब क्या होता है, लोन अग्रीमेंट। हमको पैसा चाहिए, हम तुमसे पैसा उठाया, ठीक है। तो बेसिकली आज जैसे मान लो तुम जब किसी को भी पैसा देता है ना, जब बड़ा बड़ा कॉर्पोरेट्स जब पैसा उठाता है तो उसके अगेंस्ट में एक सर्टिफिकेट इश्यू करता है। तो जो पैसा देता है उसको भी एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी रहता है, क्योंकि इस बॉन्ड में सब कुछ लिखा रहता है कि हमने पैसा दिया है इस कंपनी को, इत-, इस डेट को, इतना टाइम के लिए, ये मेरा ब्याज का रेट रहेगा, इंटरेस्ट पेमेंट कैसे होगा। कूपन का मतलब क्या होता है, कूपन का मतलब होता है रेगुलर इंटरेस्ट पेमेंट। अभी तो सारा ऑनलाइन हो गया है, पहले क्या होता था, जो बॉन्ड होता था उसी के नीचे सर्टिफिकेट लगा हुआ होता था। जैसे कूपन होता है ना, डोमिनोज का जो कूपन जो अपने लेते हैं, बहुत सारा कूपन्स मिलता है, सैलून, स्पा, ये सब का जो होता है, तुम देखिएगा कोई भी टाइप का जो पैम्पलेट डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसके नीचे में ऐसा कूपन लगा रहता है, टीयर टू टेन परसेंट off ऐसे करके। तो जो बॉन्ड होता था उसी के नीचे कूपन्स लगा हुआ होता था, उसमें लिखा रहता था first interest payment, second interest payment, third interest payment. तो बेसिकली जब भी तुम्हारा मैच्योरिटी आता था, जैसे मान लो अगर छह छह महीना में ब्याज का पेमेंट होना है तो पहला छह महीना बीत गया तो तुम कूपन फाड़ेगा, तुम जाके कंपनी को देगा, कंपनी तुमको तुम्हारा वो दे देगा, ठीक है, ब्याज का पेमेंट दे देगा। पहले ऐसा तो था, बट अभी तो सारा बैंक में ही क्रेडिट हो जाता है। तो वो लेगेसी से वो टर्म चलते आ रहा है कॉर्पोरेट में, coupon coupon coupon. Coupon is nothing but it is a regular interest payment. एक होता है कूपन पेइंग बॉन्ड, जैसे मान लो तुम लोग मेरे को आंसर करना, अगर मान लो एक लाख रुपया हम दिए दस परसेंट ब्याज में, ठीक है, हर साल का एक ही बार ब्याज मिलेगा, मतलब साल के अंत में ही मिलेगा, तो दस हजार का दस परसेंट कितना हो गया? I mean एक लाख का दस, एक लाख का दस परसेंट कितना हो गया? एक लाख का दस परसेंट तुम्हारा हो गया दस हजार। तो ये वाला जो अमाउंट है ये मेरे को हर साल पे एंड में मिलेगा, ठीक है। तो ये जो है ये है क्या है मेरा कूपन पेमेंट है, ठीक है। अब बहुत सारा बॉन्ड्स में क्या होता है, जब मान लो अब कंपनी अभी नया बिजनेस स्टार्ट किया है तो कंपनी के पास में ना उतना पैसा नहीं है इंटरेस्ट पेमेंट करने का, कंपनी अभी अपने आप को सेटल करना चाहता है, तो कैश फ्लो जो आउटफ्लो है जितना कम हो उतना बढ़िया है। तब कंपनी क्या करता है, जीरो कूपन बॉन्ड लेके आता है। तो जीरो कूपन बॉन्ड में क्या होता है, कंपनी क्या बोलता है, आज मेरे को साठ हजार रुपए दीजिए, हम आपको पांच साल के बाद में एक लाख रुपए देंगे। कंपनी दे चालीस हजार रुपए ब्याज का रहा है, कंपनी चालीस हजार रुपए ब्याज का दे रहा है, बट वो एक बार में देगा, क्योंकि कंपनी को थोड़ा सा टाइम चाहिए, थोड़ा सा रिलैक्सेशन चाहिए अपना पेमेंट के लिए। तो इसमें क्या होगा, पहला साल, पहला पांच साल कंपनी को कोई ब्याज नहीं देना पड़ेगा, आउटफ्लो कम होगा, प्रॉफिट्स अच्छे से जनरेट होंगे, कंपनी स्टेबलाइज हो जाएगा, फिर कंपनी में रिटर्न कर देगा पैसा, उसमें क्या है। तो जीरो कूपन बॉन्ड का मतलब क्या होता है, एक ऐसा लोन अग्रीमेंट जिसमें कोई इंटरेस्ट पेमेंट नहीं हो रहा है, कोई रेगुलर इंटरेस्ट पेमेंट नहीं हो रहा है, ठीक है। आज जैसे जीरो कूपन बॉन्ड का अगर हम लोग स्ट्रक्चरिंग देखेंगे तो ये जो बॉन्ड होगा ना, इसमें लिखा रहेगा एक लाख, बोलेगा जो ये बॉन्ड मेरे को आज से ठीक पांच साल बाद देगा उसको हम एक लाख रुपए देंगे, लेकिन आज ये बॉन्ड हम साठ हजार रुपए में दे रहे हैं, इसका मतलब ये है, ठीक है। तो, तो तुम खरीद लिया साठ हजार में, अब तुम पांच साल बाद मैच्योरिटी में जब कंपनी को जाके वो बॉन्ड देगा तो कंपनी तुमको कितना रुपए देगा, एक लाख रुपए देगा। तो तुमको फायदा कितने का हुआ, चालीस हजार रुपया। तुमको ब्याज मिला बट रेगुलरली नहीं मिला, एक बार में मिला। आज तुम्हारे लिए भी तो ये चीज अच्छा है, अगर रेगुलर तुमको इंटरेस्ट मिलते रहता तो उससे क्या होगा, तुम्हारा पैसा खर्चा हो जाता। तुमको बहुत सारे इन्वेस्टर लोग ऐसे भी सोचता है, जब मेरा, जब मेरा अभी अनाप शनाप कमाई है, मेरे को ऐसा बहुत कैश, कै, माने हम बहुत कैश रिच है, मेरे को उतना दरकार नहीं है, तो हम क्या करेंगे, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करेंगे, क्या दिक्कत है उसमें, ठीक है। आज जैसे एल आई सी वगैरह में क्या होता है, वो लोग ऐसे ऐसा निकालते रहते हैं बीच बीच में, तीस हजार रुपए दे दो, हम पंद्रह साल बाद पिछहत्तर हजार दे देंगे, दस साल बाद एक लाख, कुछ भी मतलब ऐसा करके बनाते रहते हैं वो लोग, ठीक है। अब नॉर्मल देखो, ये तो तुम्हारा जीरो कूपन बॉन्ड हो गया, मतलब एक ऐसा बॉन्ड जो डिस्काउंट पे इशू होगा। डिस्काउंट पे इशू क्यों होगा, क्योंकि देखो इसका फेस वैल्यू कितना है, बॉन्ड में जो लिखा रहता है वो होता है फेस वैल्यू, इसका फेस वैल्यू कितना है एक लाख, बट ये आज कितना में मिल रहा है, साठ हजार में मिल रहा है। तो बेसिकली इस बॉन्ड का फेस वैल्यू कितना हुआ, एक लाख, बट ये आज डिस्काउंट में मिल रहा है। तो जीरो कूपन बॉन्ड क्या हुआ, एक ऐसा बॉन्ड जिसमें कोई रेगुलर इंटरेस्ट पेमेंट नहीं होगा, उसमें ब्याज का पेमेंट एक ही बार में मिलेगा एंड में, ठीक है। ये बॉन्ड डिस्काउंट पे इशू होता है, डिस्काउंट पे इशू होने का मतलब क्या है, जो लिखा हुआ है उससे कम पे इशू होगा और पार पे रिडीम हो जाएगा। हो सकता है प्रीमियम पे भी रिडीम हो। आज जैसे मान लो तुम मेरे से पढ़ा, तुम्हारा रैंक आ गया, तो मेरा मन करेगा हम तुमको, हम तुमको कुछ एक्स्ट्रा देंगे, तो कंपनी बोलता है जो जो ये बॉन्ड होल्ड कर रहा है सबको हम टेन परसेंट प्रीमियम पे रिडीम करेंगे। उससे कंपनी का भी ब्रांड वैल्यू बढ़ता है, लोगों को कंपनी पे कॉन्फिडेंस आता है कि देखो जो बोला था उससे ज्यादा किया है। तो ये सब चीज होते रहते हैं। प्रीमियम पे रिडीम करने का मतलब क्या होता है, जो फेस वैल्यू क्या होता है जो बॉन्ड में लिखा हुआ है, प्रीमियम मतलब क्या उससे ज्यादा। आज जो सौ रुपए का जो नोट होता है उसमें सौ रुपए लिखा हुआ है, तो ये उसका फेस वैल्यू, बट उसका रियल वैल्यू ये नहीं है। आज एक बात सोचो, पहले देखता था सिक्का कितना भारी भारी आता था, अभी इतना लाइट कर दिया, क्यों? क्योंकि पहले वो सारा सिक्का मार्केट से गायब होने लग गया। गायब क्यों होने लग गया? वो सब बांग्लादेश जाता था, वहां पर स्मगलिंग होता था, उससे क्या होता था, ब्लेड बनता था, तो एक दो रुपए का सिक्का से तीन चार ब्लेड बन जाता था, इसका मार्केट वैल्यू था रफली छह से आठ रुपया, समझा? तो एक होता है इंट्रिंसिक वैल्यू, उसका एक्चुअल में वैल्यू कितना है, और एक होता है फेस वैल्यू। तो अब देखो कितना हल्का हल्का कॉइन आने लग गया, क्यों? क्योंकि उसका intrinsic value will always be less than the face value, नहीं तो ऐसा काम होते रहेगा, ठीक है। तो जीरो कूपन बॉन्ड में डिस्काउंट पे इशू होगा, पार पे रिडीम होगा, ठीक है। एक, एक चीज रुको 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 रुको, एक कूपन पेइंग बॉन्ड का एग्जांपल देते तुम लोग को, जो हम अभी बता रहे थे। मान लो जैसे एक लाख रुपया है, हम दस परसेंट ब्याज में दिए हैं पांच साल के लिए, ठीक है, पार पे रिडीम होगा, पार पे रिडीम होगा। इसका मतलब क्या है, जीरो वन टू थ्री फोर और फाइव, ये अपना जहन में बसा लो। मतलब ये टाइमलाइन तुमको पूरा लाइफ अभी काम आएगा, पूरा CM1 में ये टाइमलाइन तुम लोगों को काम आएगा, ठीक है। यहां पर अगर हम देखें तो मेरा कितना रुपया चला गया, एक लाख। यहां पर मेरे को कितना मिलेगा, दस हजार। यहां पर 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 कितना मिलेगा, जो एक लाख है और जो दस हजार ब्याज का पेमेंट है। बहुत सिंपल चीज है, इसको बोलते हैं कूपन पेइंग बॉन्ड। क्यों? क्यों? क्योंकि इसमें रेगुलर इंटरेस्ट पेमेंट हो रहा है, ठीक है, ओके, ठीक है। अब नेक्स्ट लिखना सिंपल डिस्काउंट। ये सब आगे जाके और अच्छे से करेंगे, हर चीज कॉपी करने का दरकार नहीं है। सिंपल डिस्काउंट, ब्रैकेट में लिख देना commercial rate of discount, bracket में लिख देना कमर्शियल रेट ऑफ डिस्काउंट। अब इधर देखो, इधर देखो, सोच के बोलना, एवी ज्यादा होगा ना पीवी ज्यादा होगा?
किस इसमें उसमें छोड़ना, एवी ज्यादा होगा ना पीवी ज्यादा होगा? ऑब्वियस सा बात है सर, कैसा बात पूछ दिए। अगर कोई बच्चा यहाँ पर बोल देता ना तुमको डाउट हो जाता उस पर। एवी तो कम हो ही नहीं सकता है। अरे हम एवी कम हो सकता है सर, क्योंकि मैंने मान लो स्टॉक मार्केट में पैसा लगाया, मेरा पैसा डूब गया, वो अलग चीज हो गया। बट ब्याज वाला, ब्याज वाला चीज में तो मान लो बैंक में पैसा डाला तो एवी तो ज्यादा ही होना चाहिए, पीवी कम होगा एवी ज्यादा होगा। तो बेसिकली डिस्काउंट का बात हो रहा है। तो अब हम यहां पर अगर प्रेजेंट वैल्यू लिखते हैं और यहां पर अगर हम अक्यूमुलेटेड वैल्यू लिखते हैं, तो अक्यूमुलेटेड वैल्यू में कुछ ऐड करेंगे तो पीवी आएगा ना, कुछ माइनस करेंगे तो पीवी आएगा। कुछ माइनस करेंगे तो यहां पर आएगा वन माइनस एनडी। रुको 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 रुको, बहुत सिंपल चीज है, ठीक है। बहुत सिंपल चीज क्या है, आज जैसे मान लो ये सब, अ, जो हम लोग नॉर्मल बिजनेस करते हैं उसमें काम आता है। हम पूछते हैं कब पैसा देगा, बोलेगा सर अभी पेमेंट करेंगे, हम बोलेंगे ठीक है पंद्रह सौ रुपये कम दे देना। तो बोलने का मतलब क्या है कि आज जैसे मान लो नॉर्मल जो ट्रेड पीरियड होता है, एक, एक तुम्हारा क्रेडिट का पीरियड होता है, ठीक है, एक तुम्हारा क्रेडिट का पीरियड होता है, क्रेडिट पीरियड मान लो थर्टी डेज है। तो बेसिकली ट्रेडर्स क्या करते हैं, अब इसमें दो चीज है, एक है पैसा तीस दिन बाद मिलेगा, दूसरा है पैसा अगर मार दिया तो सामान तो सप्लाई हो चुका है। तो उसमें वो लोग क्या करता है, बोलता है सर आप आज पेमेंट कर दीजिए, हम आपको दो परसेंट का डिस्काउंट दे देंगे, ठीक है। तो बेसिकली इससे क्या हुआ, पैसा तुमको अभी मिल गया, सर्टेन हो गया ना। ये चीज बहुत जरूरी है। जिम का मेंबरशिप में सोच के देखो, जिम में क्या होता है, अगर तुम सब्सक्रिप्शन मॉडल देखेगा तो एक महीने का तीन हजार, तीन महीने का आठ हजार, छह महीने का लगभग बारह हजार और साल भर का अठारह हजार। हम जब फर्स्ट टाइम जिम में गए थे तो हम एनुअल सब्सक्रिप्शन लिए, तो हम बोले बेवकूफ है क्या, ये महीना महीना पेमेंट कर रहा है। हम साल का पेमेंट के उस समय आपको होशियार समझे, गए हम चार दिन, तब हमको समझ में आया कि नहीं वो आदमी ठीक था। तो वो क्या होता है, basically there is a probability attached that every, every month you are going to renew your subscription. Okay, so it is all a probability game. तो जैसे PV is equal to what, AV one minus ND. अब ये जो माइनस हुआ है ध्यान से देखो, माइनस में क्या है, एन है नंबर ऑफ ईयर्स, डी है तुम्हारा डिस्काउंट रेट, डी है तुम्हारा डिस्काउंट रेट। तो बेसिकली एवी से कुछ माइनस होने का फील आ रहा है, एवी से कुछ माइनस होने का फील आ रहा है, ठीक है। नॉर्मली क्या होता है, ये सब तुम्हारा, अ, गवर्नमेंट बॉन्ड्स में होता है। तो गवर्नमेंट क्या बोलता है कि, अ, गवर्नमेंट में गवर्नमेंट, गवर्नमेंट बॉन्ड जैसा में ना सिंपल यूज होता है। तो गवर्नमेंट बोलेगा कि जैसे यहां पर था ना, हम बोलेंगे कि जैसे मान लो आज टेन परसेंट डिस्काउंट में ये बॉन्ड इशू हो रहा है, एक साल बाद तुमको पूरा रुपया मिलेगा, मतलब आज जो नब्बे रुपए देगा उसको हम सौ रुपए देंगे एक साल बाद। या फिर मान लो दो साल का होगा तो बोलेंगे आज जो अस्सी रुपए देगा उसको हम दो साल बाद सौ रुपए देंगे। तो सिंपल डिस्काउंट ये हुआ, ठीक है। तो यहां पर देखो कुछ माइनस होने का फील आ रहा है, और एक हुआ तुम्हारा कंपाउंड डिस्काउंट, जिसमें हम ब्रैकेट में क्या लिखेंगे, इफेक्टिव रेट ऑफ डिस्काउंट, उसका भी फॉर्मूला बिल्कुल सिंपल होगा, PV is equal to AV 1 minus D whole to the power N. जब एन पावर में चला जाएगा मतलब कंपाउंड है। अच्छा एक बात सोचो तो, अगर नंबर ऑफ ईयर ज्यादा हो जाएगा तो डिस्काउंट ज्यादा होगा ना कम होगा? सोच के बताओ, अगर नंबर ऑफ ईयर्स ज्यादा हो जाएगा तो डिस्काउंट ज्यादा होगा ना कम होगा? ऑब्वियस बात है ज्यादा होगा, जितना ज्यादा नंबर ऑफ ईयर्स उतना ज्यादा डिस्काउंट। नेक्स्ट हेड लगाना अक्यूमुलेशन फैक्टर, नोटेशन दे देना। देखो इधर देखो ए जीरो टू एन, अब इधर देखो कॉपी कर लेना, इधर देखो अक्यूमुलेशन फैक्टर का बहुत सिंपल मतलब है, हम सौ रुपए जमा किए, हमको दो सौ मिला, तो मेरा पैसा कितना गुना हो गया, दो गुना हो गया। तो बेसिकली ये मेरा क्या है, अक्यूमुलेशन फैक्टर, ठीक है। अब अगर ए जीरो टू एन मेरा नोटेशन है, इसका मतलब क्या है, how many times my fund has grown from time zero to time N. लिखो अब, how many times my fund has grown from time zero to time n. ठीक है, तो एक चीज लिख लेना, पीवी को किससे मल्टीप्लाई करेंगे तो एवी मिलेगा, लिखना अक्यूमुलेशन फैक्टर।
नेक्स्ट लिखना डिस्काउंट फैक्टर, इसका नोटेशन देखो वी है, ठीक है, V, V zero to N लिख देना। डिस्काउंट फैक्टर क्या होगा बताना, from time N to time zero, मतलब टाइम एन पे कोई पैसा खड़ा है, इधर देखो टाइम एन पे कोई पैसा खड़ा है, उसको टान के जीरो पे ला रहे हैं, पुल बैक कर रहे हैं पूरा। हम लोग अभी CM1 में दो ही चीज सीखेंगे, एक पैसा जो टाइम जीरो पे खड़ा है उसको फ्यूचर में कैसे भेजना है, कंपाउंडिंग, और जो फ्यूचर में पैसा ख-, खड़ा है उसको टान के जीरो पे लाना, डिस्काउंटिंग। कंपाउंडिंग मतलब आगे लेके जाना, डिस्काउंटिंग मतलब टानना। यही सीखना है तुम लोग और कुछ नहीं सीखना है, ठीक है। तो एवी को किससे मल्टीप्लाई करेंगे तो पीवी मिलेगा, it is DF, discount factor. अब जैसे अगर हम लोग देखेंगे एवी हम लोग का पहले वाले में क्या था, पीवी इंटू एएफ है ना, तो यहां पर एवी को रिप्लेस कर देते हैं, PV into AF into DF is equal to PV. तो पीवी पीवी कट, तो क्या आ जाएगा, DF is equal to one by AF. This means what, inverse relationship between AF and DF. यहां तक पहले आराम से करो और एक बार रिवाइज करो।
Okay, so now write down example question. Write down example question. So let's say suppose present value है मेरा 1000, ठीक है, मेरे को निकालना है एवी एट टाइम 5, ठीक है, मेरे को सिंपल इंटरेस्ट दिया हुआ है 10%, कंपाउंड इंटरेस्ट मेरे को दिया हुआ है 8%। कैसे करेंगे इसको? 1000 1 प्लस 5 इंटू 0.1, राइट। फिर दूसरा में करेंगे 1000 1 प्लस 5, सॉरी 1 प्लस 0.08 होल टू द पावर 5। दोनों को सॉल्व करके बताइए कितना कितना आ रहा है। कमेंट बॉक्स में टाइप करिएगा प्लीज।
कैलकुलेटर लाया तुम लोग सब? तुम घर से निकली थी तो क्या सोच के निकली थी, कहाँ जा रहे हैं घूमने, सत्संग में? फिर हंस रही हो। कितना कितना आ रहा है बताओ? आभास कोचर सर स्क्रीन ब्लर हो रहा है, मेरा स्क्रीन ब्लर हो गया है, बाकी लोग का भी हो रहा है। 1500 और 1469। अच्छा हम लोग 5 से 6 डेसिमल प्लेस तक आंसर लिखेंगे, ठीक है, 5 टू 6 डेसिमल प्लेसेस तक। नेक्स्ट क्या? हाँ वो ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट एग्जाम्पल 2, एवी मेरे को दिया हुआ है 10,000, एट टाइम 10, मेरे को पीवी निकालना है। सिंपल डिस्काउंट मेरे को दिया हुआ है 8%, कंपाउंड डिस्काउंट मेरे को दिया हुआ है 12%। कैसे करेंगे अब इसको, कैसे करेंगे बताना? 10,000 1 माइनस 0.08 इंटू 10, 10,000 1 माइनस 0.12 होल टू the power 10। Solve करके बताइए दोनों कितना कितना आ रहा है, दोनों को सॉल्व करिए। पीवी हम लोग को निकालना है टाइम 0 पे। फटाफट से कमेंट्स बॉक्स में बताइए कितना कितना आ रहा है। दो हज़ार two seven eight five point point zero zero, ठीक। अब एक चीज़ समझना है हम लोग को, ठीक है। अब एक चीज़ क्या समझना है वो इधर देखो। जैसे हम क्या बोले, हम क्या बोले, हम बोले कि पीवी को किससे मल्टीप्लाई करेंगे तो एवी मिलेगा एएफ से, ये मेरा एएफ है, ठीक है। तो क्लियर, एक ही बार में क्लियर हो गया। ये मेरा एएफ है, फिर ये मेरा एएफ है, ठीक है। अब एवी को किससे मल्टीप्लाई करेंगे तो पीवी मिलेगा, ये मेरा डीएफ है, ये मेरा डीएफ है, ठीक है। तो एक समरी बनाएंगे, एक समरी बनाएंगे। समरी में यहां पर आ जाएगा एएफ, यहां पर आ जाएगा डीएफ। तो सबसे पहले सिंपल इंटरेस्ट का एएफ क्या था, वन प्लस एन आई। अभी जस्ट हम लोग क्या पढ़े थे, DF is equal to one by AF, yes और नो। तो one plus N I to the power minus one. Compound interest में क्या हो जाएगा, one plus I whole to the power N. तो यहां पर क्या आ जाएगा, one plus I whole to the power minus N. Simple discount में क्या आ जाएगा, यहां पर लिखेंगे, देखो डीएफ में लिखेंगे वन माइनस एन डी, तो यहां पर क्या आ जाएगा, one minus N D to the power minus one. Compound discount में क्या होगा बोलो, कंपाउंड डिस्काउंट में one minus D to the power minus N, यहां पर आ जाएगा one minus D to the power, copy कर लो इसको। अब जैसे एक एग्जांपल करा रहे हैं, हम लोग को कंपाउंड इंटरेस्ट दिया हुआ है दस परसेंट पर एनम का। तो देखो एवी को मेरे को मल्टीप्लाई किससे करना पड़ेगा, डीएफ से। तो मेरा डिस्काउंट फैक्टर क्या है, कंपाउंड इंटरेस्ट का डिस्काउंट फैक्टर, मतलब one plus point one to the power हाँ माइनस फाइव। सॉल्व कर लो इसको।
कितना आ रहा है? Three one zero four point point six the correct answer. ठीक है, next please put the heading principle of consistency. तो प्रिंसिपल ऑफ कंसिस्टेंसी क्या बोलता है? देखो ये जीरो है, ये फोर है, ये टेन है, ये फिफ्टीन है और ये ट्वेंटी फाइव है। हम यहाँ पर सौ लगाया, यहाँ पर वो दो सौ हो गया, यहाँ पर वो सात सौ हो गया, यहाँ पर फिर वो तुम्हारा पंद्रह सौ हो गया और यहाँ पर वो तुम्हारा साढ़े चार हजार हो गया। ठीक है, तो अब ध्यान से देखना, ए जीरो टू फोर मेरा पैसा कितना टाइम्स ग्रो किया है, दो सौ बाई एक सौ। ठीक है, फिर तुम्हारा ए फोर टू टेन मेरा पैसा कितना टाइम्स ग्रो किया है, सात सौ बाय दो सौ। फिर ए टेन टू फिफ्टीन मेरा पैसा कितना टाइम्स ग्रो किया है, पंद्रह सौ बाय सात सौ। And A 15 टू 25 मेरा पैसा कितना टाइम्स ग्रो किया है? साढ़े चार हजार बाय पंद्रह सौ। तो बेसिकली मैंने पहले सारे एक्यूमुलेशन फैक्टर्स निकाल लिए। अब अगर हम लोग टोटल देखेंगे, टोटल ए जीरो से ट्वेंटी फाइव, तो साढ़े चार हजार हो गया सौ रुपये का लगाया हुआ। तो मैं अल्टीमेटली बोल क्या सकता हूँ, अगर हम लोग देखें एक चीज़, तो साढ़े चार हजार बाय सौ इज इक्वल टू व्हाट, दो सौ बाय एक सौ इंटू सात सौ बाय दो सौ इंटू पंद्रह सौ बाय सात सौ इंटू साढ़े चार हजार बाय पंद्रह सौ। तो अल्टीमेटली अगर तुम देखेगा तो ये, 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 ये सब कट जाएगा। तो इसी को बोलते हैं प्रिंसिपल ऑफ कंसिस्टेंसी। इसका मतलब क्या है, accumulation factors in between can be multiplied. तो व्हाट कैन वी से, खत्म नहीं हुआ, रुक जाओ। A zero to twenty five is A zero to four into A four to ten into A ten to fifteen into A fifteen to twenty five. Clear everyone? देख लीजिए इसको, ओके, कॉपी कर लीजिए।
हुआ देखो, ठीक है। अब नेक्स्ट, अब ध्यान दो, ये जीरो है और ये वन है, ठीक है। अब जैसे यहां पर सौ लगाए, वो यहां पर एक सौ दस हो गया, तो what is the rate of return? Ten percent. तो इसको कैसे लिख सकते हैं? Hundred into one point one is एक सौ दस, है कि नहीं, है कि नहीं? तो बेसिकली ये मेरा पीवी हो गया, ये मेरा एवी हो गया, और ये क्या है मेरा अक्यूमुलेशन फैक्टर। तो बोलने का मतलब क्या है, अगर मान लो एक सौ दस को किससे डिवाइड करेंगे तो मेरा सौ आएगा, वन पॉइंट वन से, यही तो था ना। अगर मेरा ए एफ है वन पॉइंट वन, तो मेरा डी एफ क्या हो जाएगा, वन बाई वन पॉइंट वन। यही तो अभी सिखाया तुम लोग को, ठीक है। तो अब जैसे क्या है, पैसा को अगर आगे लेके जाना होगा तो मल्टीप्लाई करेंगे, और पैसा को अगर पीछे लेके आना होगा तो डिवाइड करेंगे, ठीक है। एक और चीज, एक साल का अक्यूमुलेशन फैक्टर क्या बनेगा? अगर हम लोग को दस परसेंट का ब्याज रेट दिया है तो एक साल का अक्यूमुलेशन फैक्टर क्या बनेगा, वन पॉइंट वन। दो साल का वन पॉइंट वन का स्क्वायर, पांच साल का one point one to the power five, दस साल का one point one to the power ten, ठीक है। तो टोन बैठ रहा है। दस साल का अगर अक्यूमुलेशन फैक्टर निकालना है तो क्या करेंगे, one point one to the power ten. अब एक चीज और समझो, सिंपल डिस्काउंट और कंपाउंड डिस्काउंट दोनों का डिस्काउंटिंग फैक्टर क्या था, वन माइनस एन डी और one minus D whole to the power N. दोनों में अगर एन के जगह में वन डालेंगे तो क्या आ जाएगा, वन माइनस डी, है कि नहीं? तो इसको हम लोग बोलते हैं वी, स्मॉल we. तो ये वी क्या है, ये वी है एक साल का डिस्काउंट फैक्टर। क्या है ये वी? एक साल का डिस्काउंट फैक्टर, ठीक है। तो अच्छे से लिखो, one minus D is equal to V, which is one year discount factor. एक साल का डिस्काउंट फैक्टर है ये, one year discount factor is V.
इधर देखो, कुछ नहीं बोलेगा तो हम लोग क्या मान के चलेंगे, कंपाउंड, ठीक है। तो दो साल का डिस्काउंटिंग फैक्टर क्या हो जाएगा, वी स्क्वायर, तीन साल का वी क्यूब, चार साल का, ओके। अब जैसे ये क्या है, एक साल का डिस्काउंटिंग फैक्टर, तो वी को क्या बोल सकते हैं, वन बाय एक साल का अक्यूमुलेशन फैक्टर, और एक साल का अक्यूमुलेशन फैक्टर क्या है, वन प्लस आई। ये भी कॉपी करो। वी क्या है, एक साल का डिस्काउंटिंग फैक्टर। अब देखो इधर देखो, आठ परसेंट का ब्याज रेट है कंपाउंड, तो एक साल का अक्यूमुलेशन फैक्टर क्या बनेगा, वन पॉइंट जीरो एट, दो साल का वन पॉइंट जीरो एट स्क्वायर, तीन साल का वन पॉइंट जीरो एट क्यूब, इस तरीके से दस साल का क्या बनेगा, one point zero eight to the power ten, ठीक है। अब जैसे ये अगर एक साल का अक्यूमुलेशन फैक्टर है तो एक साल का डिस्काउंटिंग फैक्टर क्या बनेगा, वन बाय अक्यूमुलेशन फैक्टर, वही तो लिखे हैं यहाँ पर, ठीक है। अब एक और चीज देखो, वी क्या है, one by one plus I, तो वन माइनस वी को मैं बोल सकता हूं कि ये डी है, इधर उधर कर दिए, तो अगर वन माइनस वी डी है मतलब one minus one by one plus I मेरा क्या है, डी है, है कि नहीं, यस और नो। अब इसको सॉल्व करके निकालो क्या आ रहा है, तो क्या आएगा डी यहां से, I by one plus I. अब मेरे को तुम लोग बताएगा अगर बारह परसेंट मेरा आई है, या फिर और प्रिसाइजली अगर हम लिखे तो आई इज पॉइंट वन टू, ठीक है, तो मेरा अक्यूमुलेशन फैक्टर क्या हो जाएगा एक साल का वन पॉइंट वन टू, मेरा वी क्या हो जाएगा one by one point one two, और मेरा डी क्या हो जाएगा zero point one two by one point one two. Clear everyone? Copy कर लो इसको, यहाँ तक एक बार रिवाइज कर लो, दो मिनट का टाइम दे रहे हैं, फिर आगे बढ़ेंगे।
ओके नेक्स्ट। तो अब जैसे क्या होता है एक्चुअल में, जो बैंक में जो सारे प्रोडक्ट्स फ्लोट होते हैं ना, वो सारे सेम टाइम पीरियड के नहीं होते, समझना। आज जैसे मान लो क्या, हाँ all in the case of compound, हाँ अब से कुछ नहीं बोलेगा तो कंपाउंड मान के चलेंगे। अब बैंक में जैसे क्या होता है, जो इंटरेस्ट का जो कंपाउंडिंग होता है वो अलग-अलग फ्रीक्वेंसी का होता है। मंथली कंपाउंडिंग होता है, डेली कंपाउंडिंग होता है, और तुम्हारा <clears throat> क्वार्टर बेसिस में होता है, छह महीना साल भर। तो डिपेंड करता है कि साल में कितना बार तुमको ब्याज मिलेगा। तो अब जैसे मान लो हमको एसबीआई बैंक बोलता है थ्री परसेंट पर हाफ ईयर, तो three percent effective पर हाफ ईयर का मतलब क्या होता है कि तीन परसेंट मेरे को ब्याज मिलेगा हर छह महीना में, माने साल में दो बार मेरा कंपाउंडिंग होगा। तो अगर मान लो हम हजार रुपया लगाएँगे तो हजार इंटू वन पॉइंट जीरो थ्री ये मेरा हो जाएगा छह महीना बाद का फंड वैल्यू। फिर उसके बाद जो आएगा उसमें अगर फिर से वन पॉइंट जीरो थ्री करेंगे तब जाके मेरा क्या आ जाएगा, वन ईयर का फंड वैल्यू। पता बताओ ये कितना होता है, बताओ ये कितना होता है। तो बेसिकली हजार इंटू वन पॉइंट जीरो थ्री का स्क्वायर कर रहे हैं, one thousand into one point zero three का स्क्वायर कर रहे हैं, one zero six zero point nine, ठीक है। तो बेसिकली क्या हो रहा है, मेरा एक साल का जो अक्यूमुलेशन फैक्टर बन रहा है वो ये बन रहा है, क्योंकि छह महीना छह महीना का दो बार हो रहा है ना। आज अगर हम लोग देखेंगे ये है क्या, ये है ए जीरो से जीरो पॉइंट फाइव।
into A 0.5 से 1, क्योंकि साल में दो बार कंपाउंडिंग हो रहा है। आज अगर तुम बैंक में जाता है और अगर तुमको वो ये बोलता है कि सर तीन परसेंट पर हाफ ईयर ब्याज लगेगा, तो it is not six percent per annum, it is more than that, it is six point zero nine percent which can be calculated by one point zero three square minus one. लिखो मत, रुक जाओ, एक और एग्जांपल समझना। अब एक्सिस बैंक में क्या हुआ, एक्सिस बैंक बोलता है टू परसेंट ब्याज लगेगा पर क्वार्टर, टू परसेंट पर क्वार्टर, तो एक क्वार्टर का अक्यूमुलेशन फैक्टर क्या होगा वन पॉइंट जीरो टू, चार क्वार्टर का क्या होगा one point zero two to the power four. अब इंटरेस्ट रेट निकालो, इफेक्टिव में कितना लग गया मेरा, निकाल के दिखाओ, one point zero two to the power four minus one कितना आ रहा है बताना, zero point zero eight two four three two. बोलने का मतलब क्या है, ये चीज समझ के चलना कि दो परसेंट क्वार्टर का is not equal to what, आठ परसेंट साल का। अप्रोक्सीमेटली आठ परसेंट है बट इफेक्टिवली कितना है eight point two four percent. यही चीज तुम लोग को समझने वाला है। दो परसेंट हर क्वार्टर का is not equal to आठ परसेंट साल का, ठीक है। हेडिंग लगाना nominal rates of interest, nominal rates of interest लिखो, these are annualised rates of interest, these are annualised rates of interest, these are annualised rates of interest, these are annualized rates of interest, full stop. They are approx measures, they are approx measures, full stop. They are also known as convertibles, they are also known as convertibles as they can be easily converted into effective rates of interest. They are also known as convertibles as they can be easily converted into effective rates of interest. <clears throat> Full stop. अब सुनना इधर में, अब जैसे डिफरेंशिएट कैसे करेंगे, साल का रेट है, क्वार्टर का रेट है, दिन का रेट है, महीना का रेट है, छह महीने का है, सबका अलग-अलग नोटेशन होना चाहिए। तो नोटेशन देखो क्या दिया, अभी कुछ लिखना मत। आई जो होता है वो होता है एनुअल इफेक्टिव, rate of interest. अब एक बनाया आई टू, ये आई स्क्वायर नहीं है, आई के ऊपर में टू है, ब्रैकेट है, आई टू बाई टू, ये मेरा हो गया half yearly effective rate of interest. अब नोटेशन को समझना पड़ेगा। आई टू बाई टू मेरा एसबीआई वाला एग्जाम्पल के हिसाब से है तीन परसेंट, माने हर आधा साल में मेरे को इफेक्टिवली तीन परसेंट मिल रहा है। साल में मेरे को अप्रोक्सीमेटली कितना मिलेगा? छह परसेंट। तो ये मेरा नॉमिनल रेट हुआ। देखो मैंने क्या क्या लिखवा है, रीड करना। अप्रॉक्स मेजर है, एनुअलाइज्ड है, and they can be easily converted into effective rate of interest. कैसे? अगर मान लो मेरे को एग्जाम में देता है आई टू is six percent, तो हम क्या करेंगे, सिंपली इसको टू से डिवाइड कर देंगे, तो मेरा क्या आ जाएगा, हाफ ईयरली इफेक्टिव रेट आ जाएगा। इसको हम लोग कैलकुलेशन में यूज कर सकते हैं। एक एग्जाम्पल लिखना, उसी में एग्जाम्पल लिखो। Example I two is I two, ये देखो इधर देखो, इधर देखो, बोर्ड पे देखो, I two is equal to half yearly nominal rate of interest. एक ये लाइनिंग आ सकता है तुम्हारा एग्जाम में, और, और nominal rate of interest convertible half yearly. इसको कन्वर्टिबल क्यों करते हैं? क्योंकि कन्वर्टिबल्स का मतलब क्या होता है, easily they can be converted into effective rate of interest. ठीक है, अब next topic notations. Notations, notations में आई लिखना annual effective rate of interest, I लिखना annual effective rate of interest. Just give me a moment. Camera actual में ऑफ हो गया।
सॉरी, तो कैमरा चार्ज में लगाना भूल गए थे। ओके, वैसे कितना टाइम हुआ मेरे को गायब हुए हुए? कोई कुछ बोल ही नहीं रहा है। कष्टी कितना टाइम हुआ गायब हुए हुए? तो नोटेशंस में, ठीक है, तो नोटेशंस में लिखना, आई में लिखना annual effective rate of interest, फिर लिखना आई टू बाई टू, लिखना half yearly effective rate of interest, फिर लिखना I four by four quarterly effective rate of interest, फिर लिखना I twelve by twelve monthly effective rate of interest. Clear? ठीक है एकदम, ठीक है। तो अब जैसे एक चीज देखना, वन प्लस आई क्या है? एक साल का अक्यूमुलेशन फैक्टर है। One plus I two by two क्या हो जाएगा? आधे साल का अक्यूमुलेशन फैक्टर। क्यों? क्योंकि ये जो रेट है ये क्या है? आधे साल का इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो हम लोग को क्या करना पड़ेगा, इसका पावर में टू डालना पड़ेगा। दो आधा साल मिला के एक साल बनता है। अगेन वन प्लस आई क्या है? एक साल का अक्यूमुलेशन फैक्टर है। One plus I four by four ये क्या है? One plus I four by four क्या है? एक क्वार्टर का क्या है? अक्यूमुलेशन फैक्टर। इसके पावर में क्या डालना पड़ेगा? फोर। तो सिमिलरली हम लोग क्या बोल सकते हैं, one plus I is equal to one plus I P by P whole to the power P. ये मेरा जनरल फॉर्म हो गया। इसमें पी क्या है? नंबर ऑफ टाइम्स कंपाउंडिंग।
in a year. अब सिमिलरली हम लोग यही सेम चीज डी के लिए भी बोल सकते हैं, तो 1 minus D is equal to 1 minus D P by P whole to the power P. ठीक है साक्षी, अब एक चीज बताना, 1 plus I two by two ये क्या है? हाफ ईयर का क्या है? एक सेकंड चुप, हाफ ईयर का इंटरेस्ट रेट, अक्यूमुलेशन फैक्टर है आधे साल का। क्यों अक्यूमुलेशन फैक्टर है आधे साल का? क्योंकि ये क्या है, आधे साल का इफेक्टिव रेट है। इसका जब मैं पावर में 2 डालता हूं तो क्या होगा, ये एक साल का accumulation factor equal to 1 by, अब जब 1 बाय लिख दिया हूं मतलब नीचे में क्या आना चाहिए, एक साल का डिस्काउंटिंग फैक्टर। तो 1 माइनस डी फोर बाई फोर ये क्या हो जाएगा, एक क्वार्टर का discount factor to the power 4। Copy करो पहले इसको। तो अब एक मोस्ट जनरल फॉर्म लिखवा रहे हैं जो होता है 1 plus I P by P whole to the power P is equal to 1 by 1 minus D P by P whole to the power P. And इसमें सबसे बड़ा बात क्या है, P may not be same on both sides, yes और नो? ठीक है, नहीं ठीक है, P may not be same on both sides, ठीक है, P may not be same on both sides. Different लेंगे तो सेम भी तो हो सकता है।
हम लोग किसको किससे इक्वेट कर रहे हैं ये समझना पड़ेगा। हम लोग यहां पर इक्वेट कर रहे हैं एक साल का अक्यूमुलेशन फैक्टर को एक साल का डिस्काउंटिंग फैक्टर से, ठीक है। ओके, कॉपी हो गया था बोला, चलो एक रुको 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 रुको। अब जैसे मान लो हम लोग को आई दिया हुआ है पॉइंट जीरो एट, हम लोग को बोला है आई टू निकालने, तो क्या इक्वेशन बनाएंगे ध्यान देना। One plus I is equal to one plus I two by two का स्क्वायर। यहां पर मैंने क्या किया है, accumulation factor for one year को इक्वेट किया है accumulation factor for one year से। तो वन प्लस आई मतलब क्या हो जाएगा one point zero eight and one plus I two by two का स्क्वायर, तो one point zero eight to the power half, ठीक है, minus one whole into two is what I two. इसको सॉल्व करके बताइए आई टू कितना आ रहा है, इसको सॉल्व करके बताइए आई टू कितना आ रहा है, फटाफट से बताइए। What, zero point zero seven eight four six one is what I two, ठीक है। अब आप लोग को क्या करना है, आप लोग को निकालना है आई फोर, आई ट्वेल्व, निकालिए इसको, ठीक है, आई सिक्स निकालिए, उसके बाद में I three निकालिए, ये चारों चीज निकालिए।
Okay, so what all are the answers? Let's discuss. And first we'll just, all of you switch on your cameras fast. Okay, so I4. So 1 plus I is equal to 1 plus I4 by 4 whole to the power 4. After that, 1 plus I is equal to 1 plus I12 by 12 whole to the power 12. उसके बाद 1 plus I is 1 plus I 6 by 6 whole to the power 6. 1 plus I is 1 plus I 3 by 3 whole to the power 3. अब क्या क्या आंसर है वो बताना मेरे को सबसे पहले, बोलो। आई फोर का क्या आया? Zero point zero point zero seven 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 zero, ठीक है जो भी है। आई ट्वेल्व बोलना टू जीरो एट। आई सिक्स का बोलना zero point zero double seven four five six seven. और उसके बाद है I three में क्या होगा? Nine five seven.
ठीक है, आज के लिए इतना ही पढ़ेंगे, ठीक है। अब ये वाला सम कर लेना। अब एक और हम दे रहे तुम लोग को, ठीक है, होमवर्क के लिए। होमवर्क में बस क्या रहे, आई दिया हुआ है हम लोग को 0.025। अब तुमको निकालना है I two, I four, I six, I twelve, I three sixty five, ठीक है। ये सारा चीज निकाल के आना। तो बाय, थैंक यू।